जीद फिक्स क्यों कोई student exam में 99% ले आता है जबकि तुम्हें लगता है कि तुम बहुत पढ़ते हो और फिर भी तुम्हारे marks बहुत कमाते हैं ऐसा क्या होता है जो एक topper को तुमसे अलग बनाता है इसका जवाब मुझे तुमसे चाहिए ऐसा क्या है जो किसी और के पास है और तेरे पास नहीं है ऐसा कौन सा काम है जो एक topper कर सकता है और तू नहीं कर सकता ऐसा क्या है जो उसको by birth मिला है और तुझे नहीं सोचा कभी डीप से सोचने बैठोगे तो बहुत जवाब मिलेंगे सबसे पहला तो ये कि तुम में और एक topper में biological कोई फर्क नहीं है तुमारे शारीरी अंधरे में ना पटपाने वाली आखें तो फिर फर्क किस चीज का है फर्क बहुत कम है एक फर्क है टाइम और प्रायोटीज का यान की वक्त और प्राथवित्ताओं का एक topper को पता होता है कि कौन सी चीज को या कौन से काम को कब और कितना टाइम देना है जैसे अगर मु और दूसरा क्या है जो एक टॉपर को तुम से अलग करता है तुम्हारा मकसद सिर्फ पढ़ना होता है रटना होता है माक्स लाना होता है जबकि एक टॉपर का मकसद सिर्फ पढ़ना कभी नहीं होता है उसका मकसद कुछ और होता है पढ़ाई तो सिर्फ एक मात्यम होता है ज यही बात उसको ताकत देती है और क्या फर्क होता एक topper और एक average student में topper कभी भी रठता नहीं है वो चीजों को concept को समझता है उनको practical way में apply करता है इसलिए वो उनको भूलता नहीं है जो तुमारे उपर पंखा चल रहा है कभी तुमने बिजली कटने के बाद ये notice किया है कि वो कितनी second बाद रुकता है और उससे फिर ये जानने की कोशिस करी है कि अगर इसको regulator से आधी speed पर चलते हुए रोकेंगे तो कितनी second में रुकेगा क्या तुमने कभी ये जानने की कोशिस करी है कि जो tube light तुमारे room में लगी है वो एक second में कितनी बार flick करती है वो एक घंटे में कितनी unit निकालती है अगर पता किया होगा तो एक्जाम में कभी power consumption का answer गलत नहीं होगा यही फर्क है एक average और एक उस student में जो जिन्दगी के किसी मकसद के लिए पढ़ता है वो अपना गर्ज जरूर चुकाएगी थोड़ा धेरे रखो अपनी मेहनत पर विश्वाथ रखो तुमारी जीत फिक्स होने वाली है जैहिंद वंदे मात्रम झाल